हेलो स्टूडायन्स पेलके टूमेड़ चैनल हम क्लास प्लस वन मैस का चैप्टर फर्स्ट सेट्स कर रहे हैं इसके अंदर हमने एक्ससाइज 1.1 जो है वह सॉल्व कर ली थी लास्ट वीडियो लेक्टर में आज हम एक्ससाइज 1.2 के लिए पहले इंट्रोडक्शन करेंगी और उसके बाद जो है वह उसके कोस्टन जो है वह सॉल्व करेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं तो जैक्ससाइज 1.2 है वह हमारे उसमें जो है वह सबसे फर्स टोपिक है वह हमारा empty set empty set यानि कि null set इसको हम null set भी बोलते हैं empty set यानि null set यानि कि खाली vacant set ऐसा set जिसके अंदर कुछ भी ना हो ऐसे set को हम empty set बोलेंगे जैसे कि for example मैं आपको बोल दूँ कि एक ऐसा number लिखिए x एक ऐसा number लिखिए साथ मैं ये भी बोल दूँ कि जो x होना चाहिए वो less than 5 होना चाहिए वो 5 से चोटा होना चाहिए और साथ की साथ मैं ये भी बोल दूँ कि जो x है वो greater than 7 होना चाहिए तो मैंने यहाँ पे दो बाते बोल दी एक तो बोल दिया कि जो X है वो 5 से चोटा होना चाहिए साथ की साथ मैं ये भी बोर रहा हूँ कि जो X है वो 7 से बढ़ा भी होना चाहिए तो आप खुश से सुचिए तो मैं पागलपन वाली बात कर रहा हूँ कोई एक ऐसा number पोसीबल ही नहीं है जो 5 से चोटा और 7 से बढ़ाओ तो ऐसा कोई number होई नहीं सकता तो ऐसा कोई number जो है वे exist ही नहीं करेगा तो इसलिए ये set जो है वो हमारा खाली set रहेगा इसमें कुछ भी नहीं होगा तो ये मैंने एक example की मदद से आपको समझाने की कोशिश करी है कि empty set होते क्या है empty set ऐसे set होते हैं जिनके और उसका फिर set बनाइए तो आप imagine किजिये कोई order number जो है वो two से divide होता ही नहीं है क्योंकि order number वो इसलिए है क्योंकि two से divide नहीं होता अगर two से divided हो जाएगा तो वो even number बन जाएगा तो ऐसा कोई भी set possible ही नहीं है ऐसा कोई भी number possible ही नहीं है जो की odd भी हो और two से divide भी हो तो ये एक another example है हमारा empty set का तो I hope अपको अच्छे से पता लगया होगा कि empty set क्या होता है empty set जो है वो हमारा एक ऐसा set होता है जिसके अंदर कोई भी element ना हो खाली हो इसको हम null set भी जो है वो कहते हैं यहां पर कुछ जो है आगे हैं हमारे पास finite and infinite set finite set को उनसे होते हैं ऐसे set जिनकी upper limit और lower limit जो है वो दोनों given हो यानि कि जिसका starting और last दोनों number जो है वो हमें पता हो या फिर हमें यह पता हो कि उसके अंदर क्या क्या चीज़े आएंगी उनका हम finite set बोलते हैं जैसे मैं बोल दूँ कि एक हफते में जो दीन आते हैं उनका एक set बनाईए तो अब सबको पता है कि हफते में साथ दिन आते हैं तो उसमें साथ दिन ही आएंगे तो उसमें टोटल जो है वो हमारे आठ दिन ही आएंगे पूरे हफते के अंदर तो वो टोटल जो उसमें elements होंगे वो आठ ही होंगे जो कि fix quantity है इससे ज्यादा नहीं हो सकते इससे ज्यादा कभी किसी हफते में nine days नहीं आएंगे ten days नहीं आएंगे two days नहीं आएंगे three days नहीं आएंगे वो finite है कि हमेशे इतना ही रहेगा तो ऐसे sets जिनके अंदर जो data है जिनके अंदर जो element वो fix हो उनको हम finite set बोलते हैं जैसे कि एक और example अगर मैं लिखूं कि एक ऐसा set बनाना है जिसमें सभी natural number आएं जो कि 10 से छोटे हो तो set क्या बन जाएगा one two three four five six seven eight nine ten नहीं लिख सकता क्यूंकि उन्होंने बोला कि 10 से छोटा हो तो मेरा set यहीं पे खतम हो जाएगा तो इसमें finite number ही है इसमें ऐसे set को हम बोलेंगे कि finite क्यूंकि इसमें जो है वो number जो है वो हमें पता है कि 9 से जादा नहीं हो सकते क्यूंकि कि हमें natural number लिखने से 10 से छोटे जो कि total नो ही आएंगे नो से जादा नहीं हो सकते तो यह हमारा एक जो है वो finite set रहेगा और वही infinite set वो set होते हैं जिसमें unlimited elements हो sorry जिनको हम counting ना कर पाएं फिर हम उसको बोलेंगे कि वो infinite set है जैसे कि अगर मैं आपको बोल लूँ कि natural numbers का set बना दो तो वो कि आगा 1,2,3,4 ऐसे so on हम लिखते ही चले जाएंगे इसका कोई terminating point ही नहीं है तो ऐसे set जिनका कोई terminating point ना हो जिनका कोई end element ना हो कि जहाँ पे वो खतम हो रही हो उनको हम infinite set बोलते हैं और next है हमारे पास equal sets equal sets क्या होते हैं ऐसे sets जिनके अंदर जो elements हो वो same हो उनका number same हो और elements भी हो जो है वो same हो जैसे कि एक set अगर मैं लिख दूँ 1,2,3,4 हमारा एक set यह हो गया और दूसरा set मैं लिख दूँ कि 3,4,2,1 तो इसमें अगर हम देखें तो 1 दोनों में है,2 भी दोनों में है,3 भी दोनों में है,4 भी दोनों में, तो सभी element दोनों में match कर रहे हैं इसलिए यह हमारा equal set होगा A is equal to B तो ऐसे set जिसमें same elements जो है, वो present हो, same element दोनों में belong करते हैं, उनको हम बोलते हैं, equal sets तो यह 3 important जो है, वो topic थे exercise 1.2 के लिए, अब हम अपने exercise start करते हैं, आई हो आपको यह सारे जो है, वो हमारे important topic जो है, पता लगे होगे, अगर आपको यह समझ आगे तो आप अब exercise को बहुत असानी से जो है, वो solve कर लोगे, तो first question दिखते हैं, first question है, हमें बताना है कि कौन सा जो है, वो null set का example है, अब null set कौन से थे, empty set, यानि कि ऐसे set, जिनके अंदर कोई, जो है, वो element ना हो, first question क्या है, set of odd natural numbers divisible by 2, यह मैंने अभी आपका example भी दिया था, यह एक ऐसा odd number, जो कि 2 से divide हो, अब odd number 2 से divide होते ही नहीं है, यानि कि ऐसा कोई odd number नहीं है, जो 2 से divide हो, तो यह हमारा एक null set होगा, तो first जो है, वो हमारा एक null set का example है, उसके बाद second, set of even prime numbers, हमें जो है, even prime numbers का जो है, वो set बनाना, जो हमारा सबसे चोटा और पहला prime number है, वो 2 है, जो कि हमारा एक even number है, उसके इलावा कोई भी और prime number नहीं है, जो कि even हो, सिवाए 2 को छोड़के, अगर हमें यह लिखा होता है, कि 2 को छोड़के कोई और even prime number लिखो, तो वो null set होता, लेकिन यह हमारा null set नहीं है, क्योंकि इसमें एक element जो है, वो present है, जो कि 2 है, क्योंकि 2 जो है, वो हमारा एक prime number भी है, और वो हमारा 2 even भी है, तो यह हमारा जो है, वो null set नहीं होगा, आगे, x is a natural number, where x is less than 5, and x is 7 greater than 7, इसका example भी मैंने आपको बताया था, कि हमें एक ऐसा number लिखना है, जो 5 से छोटा और 7 से बढ़ा हो, तो यह possible ही नहीं है, एक ऐसा number, जो 5 से छ example होगा, आगे है, y is a point common to two parallel lines, two parallel lines के उपर कोई भी point common होता ही नहीं है, तो यह भी जो है वो हमारा possible नहीं है, कोई भी दो parallel lines के उपर, दो point जो है वो common हो नहीं सकते है, इसलिए इसके अंदर कोई element नहीं आएगा, तो यह भी हमारा जो है, हमारा एक null set होगा, उसके बाद question number 2 है which of the falling set are finite or infinite हमें बताना है कि कौन-कौन से सेट जो है वो finite है और infinite है first है the set of months in of year एक year के अंदर अगर हम month का set बनाते हैं तो क्या वो finite होगा हाँ वो finite होगा वो January से start होगा और December पर जो है वो खत्म हो जाएगा टोटल 12 elements ही आएंगे जिनको मासानी से count कर सकते हैं तो यह हमारा जो है वो एक finite set होगा तो first हमारा एक finite set है उसके बाद second है one two three four five so only ऐसी चलता जाएगा set of natural number है जो की number कभी खत्म नहीं हो सकते continue चलते चले जाएगे तो यह हमारा जो है वो एक infinite set है यह infinite हो जाएगा उसके बाद हमारे पास फिर से जो है वो natural number की series है लेकिन इस बार उन्होंने end कर दिया 100 से 100 तक के natural number तो यह हमारा एक finite set बन जाएगा set of positive integers greater than 100 अब 100 से बड़े positive integers वो बहुत सारे होंगे infinitely होंगे तो यह भी जो है वो हमारा एक infinite set हो जाएगा आगे है set of prime numbers less than 99 99 से छोटे prime number बहुत कम होंगे ज्यादा नहीं है तो यह हम असानी से जो है वो इसका set बना सकते है finite number of elements होंगे तो यह हमारा एक finite होगा आगे है हमारे पास question number 3 state weather which of the falling set is finite और infinite हम बताने कि कौन सा set finite है और कौन सा infinite है the set of lines which are parallel to the x-axis एक x-axis के पैरलरी जो है वो हम कितनी lines ड्रो कर सकते है तो यह infinite number of lines जो है वो हम ड्रो कर सकते है x-axis के पैरलर तो इसका set जो है वो हमारा infinite set बनेगा तो first के लिए हमारा answer होगा infinite the set of letters in the English alphabet अब English alphabet में जो letters है वो fix है यह से start होगा और z पे जो है वो set खतम हो जाएगा तो finite number of elements होगे तो यह हमारा जो है finite set है next है the set of number which are the multiple of five five के multiple जो है बहुत सारे हो सकते है इनको हम जो फिक्स नहीं कर सकते last element बताई नहीं सकते क्योंकि बहुत बड़ा number चला जाएगा तो यह हमारा जो है वो एक infinite number of set है हम कभी यह नहीं बता सकते कि last five का multiple number गोंसा है आगे है the set of animals living on earth अब अर्थ के ओपर तो बहुत सारे animals होंगे और उनको जो है वो set की form में represent करना जो है वो almost नामुंकिन है तो यह भी जो है वो हमारा एक infinite set होगा the set of circles passing through the origin अब origin में इसे pass होते हुए हम जब बहुत सारे set बना सकते हैं infinite number of sets बना सकते हैं तो यह भी जो है वो हमारा एक infinite set होगा next है question number four in the following state whether a is equal to b or not हम बताना है कि कौन-कौन किस-किस में a और b जो है वो आपस में equal है equal कब होते हैं जब same elements और counting जो है वो same हो a दोनों में है b b जो है वो दोनों में है c दोनों में है और d b दोनों में है तो इसलिए हमारा a is equal to b हो जाएगा इसमें अगर हम देखें तो a में 12 है लेकिन b में 12 नहीं है तो यह जो है वो हमारे equal to नहीं होंगे ये है हमारे पास 2, 4, 6, 8, 10 और इधर है x is a positive even integer less than और equal to 10 जो x है वो हमारे एक even integer है जो की 10 के बराबर और 10 से छोटा है even number 10 से छोटे तो 2, 4, 6, 8, 10 भी ले सकते हैं तो दोनों में 2 है दोनों में 4 भी है दोनों में 6 भी है दोनों में 8 भी है दोनों में 10 भी है तो ये दोनों जो है वो equal sets बनेंगे आगे है x is a multiple of 10 और इधर जो है वो 10, 15 यहां पे जो है वो x जो है वो 10 का multiple है यानि की set बनेगा 10, 20, 30, 100 ऐसे चलता जाएगा लेकिन यहां पे 15 और 25 भी आ रहे है जो की 5 के multiple है 10 के multiple नहीं है तो ये दोनों जो है वो हमारे equal set नहीं होंगे आगे है question number 5 Are the following pair of sets equal give reason हम बताना है कि क्या ये set जो है वो equal है और साथ में हमें reason बताना है तो b set जो है वो x जो है वो एक solution है इस equation का अगर हम इस equation के factor बनाएंगे तो वो बन जाएंगे x plus 2 into x plus 3 यहां से x की values आजाएंगे x is equal to minus 2 and minus 3 तो एक set बनेगा हमारा minus 2 minus 3 का दूसरा set है 2 3 का जो की बराबर नहीं है तो ये हमारे not equal to आएंगे next है a x is the letter of word follow जो है वो x जो है वो follow word के letter है यानि कि इसमें आजाएगा f o l w और b set क्या है b set जो है वो हमारा y है जो की letter है wolf का wolf में w आ जाएगा o आ जाएगा l आ जाएगा और साथ में f आ जाएगा तो दोनों में same ही letters है तो ये जो है वो हमारा equal set होगा आगे है ghost number 6 इसमें भी जो है वो equal set बताने है यह आप खुश्य कर सकते हो अगर आपको नहीं पता लगेगा आपको नहीं समझ में आएगा तो आप मुझे comment section में लिखेगा तो मैं next video lecture में इसको आपको करके दिखाऊंगा तो आज के वी बस इतने next question हम next exercise जो है वो हम next video lecture में करेंगे आपको यह सभी question जो है वह आज के सभी अच्छे से समझ में आए होंगे आपको कोई भी doubt हो या फिर आपको कोई suggestion हो तब मुझे comment section में लिख सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको like करें share करें और चैनल को subscribe करें thanks for watching bye bye take care